हे गाइज हेलो नमस्ते सास्रियकाल आदा मैं हूँ राज और स्वागत आप लोगों का वापस से मेरे चानल ड्रीम क्यों राज में और हम लोगों का फाइनली इंतजार खतम हुआ और ट्रीकड इंसा ने वीडियो डाल दी है और मैं देखने के लिए बहुत जादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि अभी ये टू विक्स के बाद वीडियो आई है मतलब ये सेकेंग वीग है जिसमें अंदर वीडियो आई है अगर आप लोगो इस वीडियो के रियाक्शन चीह तो प्लीज मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएगा और किसके रोस्ट के ओपर मैं रियाक्शन दू या मीम्स के ओपर दू या सॉंग के ओपर दू वह भी मुझे प्लीज आप लोग सजेस्ट करना और हर बार की तरह जै तो झालिए हम लोग बढ़ते हैं व्यायते पस्थी तो च्लिए वीडियो स्थी करते हैं Online Live अधिया थैन या इनकी आवास सुनता ही ना मुझे हासी आताव शुरू हो लाती है इतने प्यारे से इतने बियारे से मजा आता है मजा आता है एक स्टोरी है जो मैंने सुरी तुम्हें आपको सुना रहा हूं धर्यवाद क्या आप लोग पूतों में विश्वास करते हैं नए अची बात पर में निकरता आज का स्टोरी डाइप तोड़ा सा अलग होने वाला है अए ऐसे कैसे बोल रहा है दमसे बोलना अची बात निकल जाता हूं तो आज की स्टोरी है शिलॉंग में घाल लिया की रॉनिका की? वो घर जा पर में रहते थे बहुत ख्रीपी है तो जब जाती होना बहुत टर लगता है अभी दिवां बहुत नेले कर भाईच आते है तो यह स्टोरी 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 होती है बाक इन 2017 जब रॉनिका अपनी फामिली के साथ एक नए घर में शिफ्ट वी थी और ओनेसली जब रॉनिका ने मिरको उस घर की फोटोस बेजी तो मैं समझ सकता था कि यह स्टोरी दरावनी क्यों है क्योंकि वो घर देखने में काफी जादा स्केरी लग रहा था बट यह चीज ओवेसली रॉनिका और उसकी फामिली को तब नहीं पता थी बट पता चलने वाली थी तो अभी इस नए घर में शिफ्ट हुए रॉनिका और उसकी फामिली को जादा से आधा एक डेट हपता ही हुआ था और रॉनिका को वहां पर बहुत जादा नेगेटिविटी फील होनी शुरू हो गई थी उसको हमेशा लगता था कि इस घर की वाइब बहुत जादा नेग अचानक बात्रूम में से थख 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 अवाज आनी शुरू हो गई ऐसा लग रहा था मानो कोई बात्रूम में से निकलने की कोशिश कर रहा है लेकिन शौकिंग बात तो यह थी कि घर के सभी मेंबर्स सोए पड़े थे तो फेर बात्रूम के अंदर से कौन नौ या फिर कोई बहुत ही ताकतवर बिल्ली हो सतता है ना अब धिरे धिरे नौकी के वास बढ़ती चारी है रूकी निरी है एंद इतनी बढ़ गई कि उसको अग्णोर नहीं नहीं सकते तो रौनिका की मम्मी हर होरर मुवी की मम्मी की तरह जा के चेक करती है के एक्चुली में क क्या क्या है मुवे एंप यूवे बार्ब क्यूने मुवार Patriव कि मम्मी कहा था नहीं जाने हो वहां मुवे कर हो तो यूवे तो रहोते नहीं जाना जिए वहाँ पर मुमी जब वापस आई कि मैं इत्ता बुने कहा था कि मुमी आपक यू बॉल्यूड मुमी की तरह पाल तरह तो वहाँ पर आक्चिली में कुछ हुआ था मुमी ने दराजा खोला ले कि अंदर ही अंदर मुमी भी टरी हुई थी फिर सही है लेकिन ये तो भूतियापन्ती की सिरफ स्टार्ट ती इसके बाद तो चीजे और जादा अजीवजीब होने लगती सबसे पहलो तो रहनी का किनानी जून के साथ ही रहती थी उनकी तबियत अचानक सी खराब होनी शुरू हो गई एक दिन रात के एक ड़र बजे किचन में से बरतन खड़कने की अवाज आनी शुरू हो जाती है चेक करने पर चलता है कि एक खाने के बरतन के ऊपर लगा लेड जो होता है न धकन वो अपने आ फिल रहा था उसमें नाई कुछ खाना हाले उसके सामने कभी एकसेंट नी करते थे शायद घर में सचमें बूथ हो सकता है लेकिन जो बिलीव नहीं करता ना वह सचमें जल्दी एकसेट नहीं कर पाता है आप लोग में से कौन-कौन बिलीव करता है मुझे पताना क्योंकि मुझे ज़ातर बीलाइस के मिलते हैं कि मैं तो न्यूटन हूँ आप लोग मुझे बताना की है या नहीं क्योंकि मैं गौड है तो भगवान भी है ऐसा सब लोग वोलते तो आप लोग के साथ में कुछ हुआ है ऐसा तो मुझे प्लीज कॉमेंट करके जरूर बताना और मुझे सज़ेस्ट भी करना कि मैं किसी मुवी मताब कौन सी मुवी देखू मैं क्योंकि मेरे पास मुवी खतम हो गया भी और एक्दम स्केरी होनी चाहिए ठीक है इसके बात जोवा उसके बात रहांने थो है कि अब वह इसगर में रहने वाली रहने का पंट नान के साथ सोती थी उसकी नानी राइट साइड़् 개the roof लेकिन एक दिन सोते-सोते करवत लेने के लिए रहनी का लेफ्ट की तरफ कुमी एंड उसको ऐसा लगा कि उसने किसी को तच्छ किया है वहाँ पर कोई था वो कोई ब्लांकेट नहीं था तरफ की दें ले बाहनी कोई एर उता नहीं अच्छ की अने है KARाण वर्मोर्ण के लागा कोई नहीं सब्सक्राणी की अशनीब लेफार मेरे को अफस्डम की ज़ लेका है आप खोया प्रणूम्प फोटाच लेगा पाओ नहीं था कर यृ नहीं की mujer कि लिए प्ल्ष नहीं कोई इस घर में क्यों ही रहना चाहेगा लगे तो बहार से काफी जादा स्केरी लग रहा है लेकिन लगी फोर रॉनिका इसके बाद उसके घर वालों ने भी एक्सेप्ट किया कि इस घर में कुछ तो गलत हो रहा है और नानी की उसकी तबियत और ज्यादा डेवाईडे जुदर भी होलों इसकी बाद कोता अपिप एक नानी जानी बताया कोई उसके आ थेखने को उसकी अपर रात के तैम एक पहीं उसकी को चाने को क्या टो डेडर है जिसके नानी क्या रिपलाय करती ती तुम कुज है तुम खुझी सुन लो अमेश अμे सटने में लेगी सपन विसकेट कर दबाब आ रखा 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 रख कि अगालो ओके नानी ओपी इन चाड़ गैस जोक साइट तो नए घर में शेफ्ट होने के बाद चीजे बैटा लगए लगए रौनिका की नानी की तवियर दीरे अप इम्रूव ओने लगए और कुछ टाम के बाद रौनिका अपने अपने नेवर से मिली जिन्होंने रौनिका को उस भूदिया घर की स्टोरी सुनाई तो नेवर वाले भाईया को हम इस वीडियो के लए बलाई में चिपकली भाई तो चिपकली भाई ने बताया के अफ्यू यर्स बाद के लिए करा आप पता नी अच्यो कि मेगालया एक फ्लड प्रोन एरिया है फ्लड वले टाइम पे खाना ना मिलने की वज़ज़ से उन बेंगॉली अंकल की वहां बेट होगी थी यूडू स्टार वेशन तीन तब उनका बाद नेकाला क्या था उनका बोटी ओंसे तीन देन के बाद ने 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 न काफी दिन पहले ही डेथ होगी थी यूडू स्टार वेशन खाना ना मिलने की वज़ज़ से और रौनिका की नानी ने कई बार ये बात पूली थी कि उनसे रात में कोई खाना वांता था एंड किचन में भी खाने के बरतन खड़कना तुम समझ रहे हो मैं क्या कहने की कोश जवे इसके बाद रौनिका की सामिली याई और वो लोग चले गए और उनके बाद एक हापिली बैरिट कपल शिफ्ट हुए उस घर के अंदर उनका एक बेबी हुआ और बेबी बोन होने के एक हफते के अंदर अंदर लड़के ने छोड़ दिया घर लड़के ने छोड़ जब लड़के ने अच्छा एक बाद बताई रौनिका को विच तो उस घर में एक बात बताई रौनिका को विच मुझे ने एक बात समझ में नहीं आती है कि जब शिफ्ट होते है ऐसे कोई प्लेस पे ठीक है जब उसके ऐसे रूमर्स होते है यह जो भी रियालिटी होती है यह जब बस पहले क्यों आलर्ड करते इचरने के चलले जाते हैं तब अलड करते आकर यह क्या मतलबcher वह की तब इस चोड़ी पताते हैं बहुतं सो carrot already वह पहले ही नुद ईğान्यक् lieग करते हैं कि हां कुछ इंसिद्ट सोगा तब हम उनको बताएंगी यह क्या बात घलत ब कि अगर बहन पर भूत एक अंकल का था तो पायल की अवास नगएज्टाए वएर तो तुमै लगता था कि कोई अंकल है लेकन किसी प्राइय कि आपी भी मंत वेशन अपायल की अवास आती रहता है कि वहां पता निया कौन था कि मुझे वो सकता है वो अंकली जो थे पायल पैन के बागते थे वो सकता है कि महलब इट से इस चॉइस अब अब बट सारे लोग होंगे जो बोलेंगे ना ना ये बिल्कुल सच नी है जूट है फेक है कुछ लोग विलीब भी करेंगे सच क्या है वो नोस मेरको नहीं पता बट I honestly enjoyed this story आप लोगों के स्टोरी सुनाने में पहुत जाबा मदा आ रहा है कौन होगा हमारी next story time video के लिए responsible वो तो आपको तब ही पता चलेगा जब आप इस वीडियो पे लाइक करोगे थांक यू सो मच तो यू रहानिका जिनोंने अपनी स्टोरी सुनाई आइ इस वीडियो तब तक के लिए क्लेए प्रचेंगा थांक्स पूर आपको यू वेल्टम अबाबा मजा आगया मुझे तो इस वीडियो पूछ इंडियो जिन से मैं पूछती हूं के पर्सनल एक्सपिएंस तो वो लोग बोलते कि हाँ वही सच में होती है ऐसी एनर्जी होती है मुझे कोई ऐसा ऐसा स्केरी वाला जो बोलते ने एकदम एक्सपिरियंस मिलानी है और एक बर विश्ट है कि मैं एक बर देखूं करके लेकिन हिम्मत भी नहीं है लेकिन देखना भी है चक्करी है थारे ठीक है और वो जिसके उपर बीटती है उसको पता होता है तो बताईगा एक पाकिसान का चानल है जो ऐसी चीज़ों पर जाते हैं एसी एस शैड से मुझा भी एसी टीएस असद और मुझा नाम या नेरा चांद नवाब और शैरी भाई और हैं उनके वो चानल में ज़रूर देखते हूं कैसे जो इस तरीके से उनके साथ में इंसिडें इससलिए हैं तो मुझे कहीं पर इतना से कट नहीं आता है तो वह वीडियो देखकर मुझे ऐसे लगते हैं कि हाँआ वह सच में होती है अगर आप लोगों आप लोगों तीन हम लोग को बीडियो यहीं पर ख़तया है बहुत ज्यादा आज मैं बगबग खोड़ लिय की नह इसको जो है लाइक कर देना, शेयर कर देना और मुझे आप लोग सजेस्ट भी किजिए अगर आप लोगो ट्रेगडए इंसान के वीडियो पसंद है तो उनके और कौनसे वीडियो के पर मैं रियाक्शन दू या शायद सब मैं कोई मिस कर दिया होगा तो मुझे जरूर बताना तो मैं मिलती हूं अगले वीडियो में तब तक के लिए खुद का ख्यार रखी, खुछ रहे और थैंक्यू, टैक्स्टा, बाब बाई